प्रस्ट क्यूशन इस एक्ससाइज जो 15 एक जो फिर्स क्यूशन देखते भी तो फॉल्लविंग बार ग्राफ शूज्व दव मार्क सिस्कौर्ड बाइद शूज़ इन्हें एक्जमिनेशन आउट ओफ हंड़ेड ठीक है क्या दिया वह फॉल्लविंग बार ग्राफ अब देख सकते हैं यह पर वर्टिकल लाइन जो है वह वाक्स को शूज़ कर रही है और सब्जेक्ट जो है हिंदी इंग्लिज मैतमेटिक साइंस और सोशल साइंस डिटिन दिया इस बार की हमें स्टेडी करनी है अगर स्टेडी करते हैं तो आपको साफ साफ पता लग रहा है इसका मतलब 65 मार्क मिलें इंग्लिज में कितने मिलें और आप आराम से देख सकते हैं 70 और 80 के बीच जा रहा है तो इस तरह से वन वाइवन हम इनके मार्क की स्टेडी कर सकते हैं आराम से यह उब्जिल्वेशन हमें किसे मिल रही है इस बाज़ग्राफ से डारेक्ली हम पता कर सकते हैं हम जलू कर सकते हैं फिर आते हैं इनके क्विश्यंज पर देखी फैस्टारिटल मार्कस अफ्टेन और सभी सबके मार्क सब लिखते जाई और सभको एड कर दीजिए टो इंठी तो क्या जाएग। नी हमंस नि Toby तोस्टेंड भाइदी त्रॉपकरत टॉप्टीफर करने संजै टॉप्टेंधने हो हैं ते तो देखते हैं एक ते ते हिंदी में कितने मंड रहे हैं पिर आता है एंग्ली इंग्लीस के मार्क कितने आ रहे हैं यंग्लीस के मार्क कितने आ रहे हैं उबूस घंडी-वाइफश सब्सक्राइब साइन्स में आपके मार्क्स आपको मिलेंगे साइन्स में 90 मार्क्स पर आता है सस्टी सस्टी का जो मार्क्स है वह आपकी है 80 अब टोटल मार्क्स की बात कर रहा है हम क्या कर देंगे इनको एड कर देंगे सबको देखिए एड कर दीजिए 5 और 5 10 10 और 5 15 15 का हो गया 5 कैरी बान 7 7 और 7 14 14 और 9 23 23 और 9 हो जाएंगे आपके 32 और यह 40 तो यह 405 मार्क्स टोटल मार्क्स आगे तूर पिक क्यून बर आता है B क्यून बर भी है इन विच सबजेक्ट और इन विच सबजेक्ट यह गोट अधाम मेकजीम मार्क्स मेकजीम मार्क्स इसकाइन पर क्याएगा इसका क्या आएगा? Maximum marks कौन से subject में बुल रहा है इसको? Mathematics में subject का नाम पूछा है in which subject right here Mathematics C C में क्या है? C में in which in which subject in which subject he got the minimum minimum marks minimum marks कितने में बुल है उसको? कौन से subject में बुल है? on which subject Hindi में so right here Hindi 65 किसमे है? Hindi में है सबसे कम ठीक है? प्यूसर नमर आठा है D in how how many subject he got 80 और more marks how many subjects कितने subjects में 80 और 80 से ज्यादा marks मिले है? 80 और 80 से ज्यादा 80 और 80 80 और 80 और 80 और 80 और 80 और 80 और 80 बी इंक्रूद है? 1, 2, 3 3 subjects में so answer is here 3 subject how many subject? it means 3 subject कौन कौन से है? अधा है SST हो गया है तो साइंस हो गया and maths हो गया है तो इस वे यह एक पर्टिकुलर डे का इसी दूद्वाले की जो चार्ट टाइप की गाये दे रखी हैं पे उन्होंने कितना कितना दूद्द देती हैं वो उनकी बारे में यहां पे यह चार्ट दिया हुआ है तो first of all we observe the chart so what is the given in this chart bar graph here chart paper milk quantity given by the cow scale 1 cm is equal to 2 liter देखें यहां पर यह जो दिया वाया यह क्या है इन लीटर milk दिया है इन लीटर यहां से देखिए scale लिए 2 लीटर इसका मतलब यहां पे distance कितने का चलेगा तू तू का distance चल रहा है ठीक है तो 0 2 4 यह एक तरसे 2 की table को आपको इसको रिप्रेजेंट करते हैं यहां पे देखिए जो cows हैं उनके नाम के नाम देखिए एक तो ह किया हैं यहां पे मोती देखिए टेञ लीटर कमरी कमदी जो है वह कितना देती है फिर 14 एंड 16 के बीच में लेट मिन 15 लेटर लक्समी किर देखिए आपका कितना टेन और को के बीच में अड़ैपनेंस एलेवन लीटर हीरा हीरा 6 लेटर तो इस तरह से नेंब अब देकार सब्सक्राइब बोलेंदे आफिसालियोग्यां करता है यानिन वन्स्वाइब नत्य राप्ति थाटम हुआत नहीं Inner's कशनियाल रहें पक्रत परफ्ट्राइब हुआ मोति कितना दूर देती है देख लीजिए यहां पर कितना दिया वे 10 लीटर यह क्या आपको लिखना है 10 लीटर ठीक है दूर्सीरा किश्ण देखिए किश्ण नमबर भी विच काउ गेव थे हाइस्ट कौंटिटी अफ मिल्क देख विच काउ कौन सी काउध देती है highest quantity of milk यानि सबसे ज़्यादा काव कौन सी दूद देती है कौन है कमली तो you can write here कमली ठीक है थर्ड किसन इस which cow gave the least quantity of milk that day सबसे कम दूद कौन सी गाय देती है ग्राफ सबसे कम किसका दिख रहा है हीरा का तो विसली हीरा क्या होगी सबसे कम दूद देगी तो इससे इनको मुबजर्व करके इनकी answers आपको देने है इस टाइब के आपके first to six questions है तीक है seven के आगे आपको graph paper बनाना है so we'll discuss next